आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से KJ CLASSES के यूट्यूब चैनल पर। और आज आप लोगों के लिए खुशखबरी है, हमारे यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर से आए हैं CA Paras Mittal जी। और इस बार का टॉपिक ना सर बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत चर्चा का विषय है। चर्चा का विषय ये है कि ये जो blackmoney को लेकर गवर्नमेंट बहुत ज़्यादा सतर्क है, तो इस केस के अंदर पहले तो आप हमें ये बताएं कि blackmoney होती क्या है, ये जनरेट कैसे होती है, और अगर हम blackmoney जनरेट कर लेते हैं तो अगले 20 साल बाद भी, 10 साल बाद भी, 5 साल बाद भी गवर्नमेंट हमारे ऊपर एक्शन ले लेती है। जितना सारा कमाया आपने वो सारा का सारा गवर्नमेंट ले जाती है, कभी ईडी ले जाती है, कभी कुछ ले जाते हैं। तो आप ये बताइए blackmoney जनरेट कैसे होती है और एक बिजनेसमैन को, एक कंसल्टेंट को कैसे अपने क्लाइंट को सजेस्ट करना चाहिए कि वो blackmoney जनरेट ना करे, इसके बारे में सर थोड़ा सा बताएं और इसका सॉल्यूशन भी बताएं कि अगर किसी व्यक्ति के पास blackmoney है 20 लाख, 50 लाख, 1 करोड़, 2 करोड़, ठीक है ना, तो वो गवर्नमेंट को कैसे उसे डिस्क्लोज करके कम से कम टैक्स पे करके अपना पीछा छुड़ा ले।
कपिल जी, इस पे मैं सबसे पहले कहूँगा कि जो आपकी नॉर्मल इनकम है, बहुत सारे बिजनेसमैन और बहुत सारे एंटरप्रेन्योर्स क्या करते हैं कि cashincome को सोचते हैं कि वो ब्लैक इनकम है।
जी। ओके,
आइडली cashincome आपको फुली अलाउड है, आप cashincome earn कर सकते हो, आप अपने नॉर्मल बिजनेस ऑपरेशंस में कैश आपको जनरेट होता है।
बिल्कुल। हम्म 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 राइट।
बट वो जो जनरेशन ऑफ कैश है, जब आप उसको डिस्क्लोज नहीं करते हो डिपार्टमेंट में एज अ इनकम, ठीक है, वो आपको वहाँ पे blackmoney क्रिएट कर देता है।
ठीक है, राइट। तो अगर मैं एक सिंपल एग्जांपल से लूँ तो हमारी KJ CLASSES में भी कई बार क्या होता है कि मान लो किसी स्टूडेंट ने हमें कैश में फीस दे दी कि भाई 500 रुपये ले लो कैश में, ये फीस आ गई। अगर हम उसे अपनी इनकम में नहीं दिखा रहे, अपने P&L में नहीं दिखा रहे, ठीक है ना, तो वो हमारी blackmoney हो गई।
बिल्कुल। एट
लेकिन अगर हम कैश में रिसीव कर रहे हैं तो वो blackmoney नहीं है।
हाँ, इसमें मैं एक ऐड कर देता हूँ।
जी।
एट टाइम ऑफ जनरेशन कोई भी एसेट या रिसोर्सेज जैसे आपने क्रिएट किए, और at time of even holding it, ठीक है, अगर आपने होल्डिंग और जनरेशन दोनों टाइम उसको अगर डिस्क्लोज नहीं किया तो वो ब्लैक मनी है।
राइट, ठीक है, right, ठीक है, ठीक है, ठीक है,
द मोमेंट आप उसको डिस्क्लोज कर दोगे वो आपकी नॉर्मल इनकम हो जाएगी।
ठीक है। तो इसका मतलब ऐसा है कि अगर मैंने 4 साल पहले कुछ इनकम कमाई और वो कैश में कमाई और मैंने डिस्क्लोज नहीं करी, लेकिन आज अगर मैं गवर्नमेंट को उसे डिस्क्लोज कर देता हूँ, आज उस पर मैं टैक्स दे देता हूँ, तो वो मेरी ब्लैक से वाइट हो जाएगी, वाइट वॉश हो जाएगी, उस पर ब्लैक की जगह वाइट हो जाएगी।
बिल्कुल बिल्कुल।
ठीक है,
तो अब इसमें एक चीज़ और है कि बहुत सारे गवर्नमेंट स्कीम्स लाती रहती है, आपकी एमनेस्टी स्कीम्स लाती है, सबका विश्वास स्कीम लाई थी, ठीक है, आपका एक विवाद से विश्वास स्कीम लाई थी, ठीक है।
ठीक है, हम्म हम्म ठीक है। ठीक है।
तो ये जो सारी स्कीम्स लाती है गवर्नमेंट, ये आपको इसीलिए लाती है कि भाई आपका जितना भी blackmoney है वो आप डिस्क्लोज कर दें।
हाँ हाँ। ठीक है।
बट अब इसमें सबसे बड़ी डिसएडवांटेज क्या होती है कि ये जब स्कीम जब भी लाई जाती है, ये आपको कम से कम 50% टैक्स देना पड़ता है उस इनकम पे।
ठीक है। हम्म। ओके। ओके।
आपके इंटरेस्ट होते हैं, पेनल्टीज होते हैं, वो कुछ माफ़ कर दिए जाते हैं, प्रोसिक्यूशन माफ़ कर दी जाती है।
हम्म। हम्म।
इंटरेस्ट पेनल्टीज अगर पूरे भी माफ़ कर दिए जाएँ तो कई बार बोल दिया जाता है कि जो आपका टैक्स अमाउंट है उससे 10% एक्स्ट्रा दो, ठीक है।
ओके।
तो इस तरह से हम सारी स्कीम्स अभी समझेंगे अपने वीडियो के टाइम पे।
ठीक है। ठीक है। तो इसका मतलब करंट में भी कोई ऐसी स्कीम चल रही है कि जो आपने पीछे blackmoney generate करी है, आप उसे, ठीक है ना, वाइट में कन्वर्ट कर लो, गवर्नमेंट को कुछ टैक्स दे दो, कुछ इंटरेस्ट दे दो, कुछ पेनल्टी दे दो और सुकून की ज़िंदगी जी लो, जिससे कि ऐसा ना हो 10 साल बाद 20 साल बाद ईडी तुम्हारे यहाँ पर आ जाए या कोई और इनकम टैक्स की रेड हो जाए, नोटिस आ जाए, जिससे कि आपको दिक्कत हो।
बिल्कुल।
तो सर हमें इसे एक्सप्लेन कीजिएगा कि इसमें क्या क्या हम कर सकते हैं।
और मैं अपने सारे व्यूअर्स को बता देता हूँ कि अभी ये स्कीम आई हुई है।
आई हुई है, अरे वाह।
blackmoney के लिए disclosure स्कीम आपके पास है अभी, और मोस्टली व्यूअर्स को शायद नहीं पता होगा क्योंकि उन्होंने इस बार क्या है, गवर्नमेंट ने थोड़ा सा उसको ट्विस्ट कर दिया है।
ओके। ठीक है। अच्छा, ट्विस्ट करके दिया है।
हाँ, तो ट्विस्टिंग वाली जो चीज़ है वो अभी तक किसी के नोटिस में नहीं आई है।
ओके ओके। तो मतलब देखो, वीडियो के अंत तक आपको पता लग जाएगा, इस वीडियो को पूरा देखना कि क्या स्कीम आई हुई है, कितना टैक्स देना है, कितना इंटरेस्ट देना है, कितनी पेनल्टी देनी है, जिससे आप सुकून की ज़िंदगी जी सको।
तो जैसे आपने कहा सोर्सेज बहुत सारे हो सकते हैं blackmoney के।
जी।
आपके मेजर सोर्सेज जो होते हैं वो फॉल्स इनकम स्टेटमेंट होती है और अंडर वैल्यूएशन ऑफ एसेट्स हैं, जो कि मेजर सोर्सेज हैं आपके ब्लैक मनी के।
ठीक है। ठीक है। ठीक है। राइट।
एक थोड़ा सा हम समझते हैं कि मनी लॉन्ड्रिंग, क्योंकि बहुत सारे व्यूअर्स का जो है कन्फ्यूजन वो ये होता है कि मनी लॉन्ड्रिंग कैसे होती है, है ना।
हम्म। हम्म। ओके।
मनी लॉन्ड्रिंग क्या है, मेरी black income है, ठीक है, और black income है तो वो पकड़ में क्यों नहीं आ रही।
हम्म। ठीक है।
तो मनी लॉन्ड्रिंग का हम थोड़ा सा बता देते हैं कि मनी लॉन्ड्रिंग में तीन मेजर स्टेजेस हैं।
ओके।
एक है आपकी प्लेसमेंट, एक आपकी है लेयरिंग और एक है आपकी इंटीग्रेशन।
हम्म। ठीक है। ओके।
प्लेसमेंट आपकी सिंपल होती है जब आप कैश जाके बैंक में डिपॉजिट कर देते हो।
ठीक है।
लेयरिंग होती है जब आप उसको स्ट्रक्चर करते हो वेरियस एंटिटीज़ को लेके, अपने फॉरेन अकाउंट्स को लेके, फॉरेन सब्सिडरीज को लेके।
ठीक है। ठीक है। ठीक है। ठीक है।
और इंटीग्रेशन आप करते हो लास्ट में जब आप उसको यूटिलाइज करते हो in terms of any asset creation और रिसोर्स क्रिएशन।
हम्म। okay. राइट।
तो मोस्टली जो गवर्नमेंट है वो बहुत सारे स्टेप्स लेती है प्लेसमेंट पे।
हम्म। हम्म।
डीमोनेटाइजेशन सबसे बड़ा एग्जाम्पल है कि प्लेसमेंट पे उन्होंने उसको रोकने की कोशिश की।
हम्म। राइट। ठीक है।
मेरा पर्सनल व्यू पॉइंट है कि जब वो लेयरिंग और इंटीग्रेशन पे जब तक फोकस नहीं करेंगे तब तक ये मनी लॉन्ड्रिंग ख़त्म नहीं होगी इंडिया से।
हाँ। राइट। ठीक है।
इंडिया इस टाइम पे सबसे बड़ी कंट्री है जहाँ पे blackmoney और मनी लॉन्ड्रिंग होती है।
हम्म। ओके।
मैं अपने व्यूअर्स को बोलना चाहूँगा कि अगर कभी गलती से आपसे कुछ ऐसा स्टेप हो भी गया है तो आप उसको अपने संदूकों में ना बचा के या उसको मनी बिल्कुल blackmoney की तरह कंटिन्यू ना करके आप उसको डिस्क्लोज कर दें और आप उस पर टैक्स दे दें।
हम्म। हम्म।
ठीक है, आपको 40-50% टैक्स देना पड़ेगा, but आप उस पर टैक्स दें प्रॉपरली और उसको अपनी नॉर्मल इनकम पे कन्वर्ट।
Right right right. नहीं तो कानपुर वाले की तरह हो जाएगा, जो हमारे जैन साहब थे इत्र वाले, ठीक है ना, उनकी तरह ना हो जाए। जी जी जी।
हमने बहुत सारे स्कैम्स देखे, बहुत पूरी दुनिया को पता है कि कितने मेजर मेजर स्कैम्स हुए।
बिल्कुल। हम्म
वो सारे स्कैम्स जो हैं सिर्फ blackmoney को क्रिएट किया उन्होंने।
हम्म।
सबसे बड़ा एग्जांपल 2G scam था, हमारे सारे व्यूअर्स को पता होगा, थोड़ा सा हम बता देते हैं उसके बारे में।
राइट। बिल्कुल।
2G वाले स्कैम में क्या किया था, जो आपके लाइसेंसेस थे वो कंपनीज को बिल्कुल थ्रो अवे प्राइसेस पे अलॉट किए गए थे और इससे 70,000 करोड़ का जो रेवेन्यू लॉस हुआ था, 70,000 crore, it's a huge amount, है ना।
हम्म। ओके। हम्म हम्म हम्म। Right right.
हम अपना बहुत सारे हमारे जो इनकम ग्रुप्स हैं, हाउस होल्ड्स हैं जो हमारे, वो पावर्टी के बिलो पावर्टी लाइन में आते हैं, उनकी जो इनकम है वो बिलो पावर्टी लाइन पे आती है।
हम्म हम्म। Right right.
ये 70,000 करोड़ के जो फ्रॉड्स हुए, स्कैम्स हुए, अगर इस पे भी रोक किसी तरीके से गवर्नमेंट लगा दे तो I think हमारी इकोनॉमी में बहुत ज़्यादा इम्प्रोवाइजेशन हो सकती है।
हम्म hmm. बिल्कुल बिल्कुल। और ये 70,000 crore का जो स्कैम हुआ, ये कुछ ही लोगों को मिला होगा, ठीक है।
2G scam,
इसमें ज़्यादा ऐसा नहीं होगा कि 1000 लोग शामिल होंगे, हो सकता है 2 हो, 4 हो, 10 हो, 20 हो, 50 हो, 100 हो, इतने लोगों को ही ये पैसे मिले। अब समझो वो कितने अमीर हो गए होंगे।
कॉमनवेल्थ गेम्स का जो स्कैंडल हुआ वो सबको पता है।
बिल्कुल। हम्म।
आपका 1600 करोड़ के बजट के अगेंस्ट में 11,500 करोड़ खर्च किए गए, ऑलमोस्ट 10,000 करोड़ का एक्सेस यूटिलाइजेशन की गई।
राइट। हम्म हम्म हम्म। बिल्कुल।
ललित मोदी IPL scam, बहुत लोगों को इन डेप्थ नहीं पता होगा।
हम्म
इस स्कैम में मेजरली क्या हुआ था कि जो कंपनीज जिनको अलॉट हुई टीम्स, उनकी जो ऑक्शन मनी थी जो बुक्स में आई और जो पेपर में आई वो तो लिमिटेड थी, बट बहुत सारा पैसा मिस्टर मोदी, ललित मोदी जी के अकाउंट में भी गया।
हम्म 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 हम्म।
और इसका ट्रैकिंग कैसे हुई, ललित मोदी जी के अकाउंट बैलेंस से।
अच्छा। ओके।
जब वो IPL उन्होंने शुरू किया था तो उनके अकाउंट में 40-45 करोड़ था, और जब IPL का ये पूरा शुरू हो गया सिस्टम तब उनके अकाउंट में वो पैसा जाके पहुंच गया था 47,000 करोड़।
हाँ। हम्म। अरे वाह। ठीक है, तो अब आप देखते हो कि अगर आपके बैंक अकाउंट में अचानक से उछाल आ जा रहा है और आप उस इनकम को बता ही नहीं रहे हो गवर्नमेंट को, भाई आपके अकाउंट में उछाल आ सकता है पर आप टैक्स दे दो ना। भाई अगर आपके अकाउंट में 50 करोड़ का बैलेंस था और उसके बाद 500 करोड़ का बैलेंस हो गया, तो भाई 450 करोड़ या तो ये बता दो कि मैंने लोन लिया है, ठीक है। अगर वो आपकी इनकम है तो उस पर टैक्स दे दो, गवर्नमेंट कुछ कहेगी नहीं, ठीक है ना। तो यहाँ पर इस चीज़ को समझना है कि अगर हमने blackmoney जनरेट कर भी ली है तो आप उसे कभी भी वाइट वॉश कर सकते हो। ये दिवाली आ रही है, जैसे आप अपने घरों को वाइट वॉश कर रहे हैं तो एक बार blackmoney पे भी कर दो वाइट वॉश, वो वाइट हो जाएगी। सर बता रहे हैं।
और अगर आपको ऐसा लगता है कि भाई हम उसमें प्रोसिक्यूशन में फंस जाएंगे, हमें राइटफुल डिस्क्लोजर्स नहीं पता कि कैसे करना है, किस तरह से हम उसको डिस्क्लोज करें, तो उसमें आप प्रोफेशनल्स की एडवाइस ले सकते हैं।
हम्म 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 बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। अब जैसे कई लोग क्या करते हैं सर, अपने घर में ना ज्वेलरी रख लेते हैं, वो कहते हैं कैश होगा तो पता लग जाएगा, ज्वेलरी रख लो। अरे ज्वेलरी भी एक लिमिट होती है, अब ऐसा थोड़ी है कि तुमने सारी चीज़ ज्वेलरी की रख ली, तो उसकी एक लिमिट होती है, वो पता होनी चाहिए आपको, ठीक है ना। अभी मैं दुबई गया, कई लोगों ने कहा सोना ले आना, सोना ले आना मेरे लिए। अरे उन्हें यही नहीं पता अगर मैं लेकर आ जाऊंगा तो पकड़ा जाऊंगा भाई। उसकी एक लिमिट है, आप उस लिमिट तक ला सकते हो। तो यहाँ पर ना अगर आपके पास ज़्यादा पैसे हैं, आपके क्लाइंट के पास ज़्यादा है, पहली बात तो वो प्रोफेशनल को बताता ही नहीं है, ठीक है, पता लगे वो अपनी फीस मांग ले। लेकिन अगर बता दिए हैं तो भाई प्रोफेशनल को बताओ ज़रूर, वो कम से कम आपको रास्ता बता देगा कि भाई ये जो आपकी blackmoney है या जो आपका ये चीज़ है, इसे आप कैसे सही तरीके से कर लो, ठीक है ना, जिससे थोड़ा टैक्स दे दो, थोड़ा इंटरेस्ट, थोड़ी पेनल्टी।
बिल्कुल।
जी सर प्लीज़।
सो बहुत सारे जो सेक्शंस हैं इकोनॉमी के, अब जैसे लैंड और रियल एस्टेट की Transactions हैं, इसमें तो माना ही यही जाता है कि जो कैश की ट्रांजेक्शन है उतना पोर्शन तो हमारा blackmoney था जो यूटिलाइज होगा।
Right. Right.
Jewellery की ट्रांजेक्शन्स आपने बोली, Non profit sector जो है, NGO, political party donations, ठीक है, ये बहुत बड़ा फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस में नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनी से लोन, फाइनेंस कंपनी से loan, advances, interest free advances, ये सब जो चीज़ें हैं ये लेयरिंग की जो हम डिस्कस कर रहे थे मनी लॉन्ड्रिंग में, ये सब लेयरिंग और इंटीग्रेशन में आती हैं।
Right. Right. Right.
जब आप इन सब चीज़ों को इन पे फोकस कर लोगे और पकड़ लोगे तो आप शायद थोड़ा सा मनी लॉन्ड्रिंग और blackmoney पे कंट्रोल कर सकते।
हम्म हम्म अभी कर रही है गवर्नमेंट, मैंने देखा डोनेशंस वगैरह वालों को पकड़ रही है गवर्नमेंट, ठीक है ना।
सो जैसे हमने पहले भी बोला था कि इंडिया सबसे बड़ा blackmoney का घर है, ठीक है।
हम्म हम्म
अब वो क्यों है, कैसे है, ठीक है, ये हमारी गवर्नमेंट का काम है उसको पकड़ना।
हम्म हम्म हम्म
इस बार जो वो स्कीम लाई है, I am very confident कि उससे काफ़ी इम्प्रोवाइजेशन होगी, क्योंकि इस बार जो स्कीम है वो एक बहुत ही ट्विस्टिंग वे में आई है और मेरे ख्याल से इस टाइम वो एक कॉन्टिन्यूइंग नेचर में आई है, एक रिकरिंग नेचर में आई है।
हम्म ओके। हम्म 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 ठीक है। हम्म
पहले वाली जो स्कीम्स थी वो बहुत ही ज़्यादा फोकस थी कि जो डिस्प्यूट ऑलरेडी अराइज हो चुके, ठीक है, उसमें जो आपका इंटरेस्ट टैक्स वगैरह है वो माफ़ हो जाएगा, ठीक है।
हम्म बिल्कुल बिल्कुल।
तो वो
तो सर मुझे बेचैनी हो रही है, फटाफट से वो स्कीम बताओ ना, क्या स्कीम है वो?
<laughs> हाँ, तो वो पेशेंस रखने में ही फल ज़्यादा मिलता है, तो आप वेट थोड़ी सी कीजिए।
हाँ हाँ हाँ, ठीक है ठीक है।
सो थोड़ा सा हम डिस्कस करते हैं कि अभी तक स्कीम्स कौन सी आई हैं।
हम्म।
सबसे फेमस स्कीम रही है इनकम टैक्स एमनेस्टी स्कीम 2016 की, जिसमें कि जो भी टैक्स डिफ़ॉल्टर्स थे वो अपना अगर डिक्लेयर करना चाहते हैं इनकम, एडिशनल टैक्स और पेनल्टीज जो थी वो उनको पे करनी पड़ती थी, उसमें वो टैक्स कंप्लायंट हो जाते, जितनी भी लीगल प्रोसीडिंग्स थी उनकी वो ख़त्म हो जाती, सारे एसेट्स उनके डिक्लेयर हो जाते, 45% टैक्स उनको देना पड़ता उस इनकम डिस्क्लोजर पे और पेनल्टी एडिशनल, ठीक है, 45% से ऊपर, हाँ वो 50% तक जाता है।
ठीक है। हम्म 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 हम्म। राइट। हम्म। ओके। ओके। तो सर ये तो बहुत ज़्यादा हो गया। हाँ।
वो जब भी आप अगर इस तरह से एमनेस्टी स्कीम में डिस्क्लोज करेंगे तो आपका 50% जाएगा।
ठीक है, ठीक है। तो वो एक ऐसा भी तो कर सकते हैं ना हम कि जैसे हमने जो आपने बताया कि मान लो 5 साल पहले कोई इनकम जनरेट करी, 4 साल पहले करी, 3 साल पहले करी, और अभी करंट की इनकम नहीं गई, आईटीआर नहीं गई, करंट की आईटीआर में दिखा दो।
देखो उसमें अगेन विदाउट प्रोफेशनल गाइडेंस और विदाउट प्रोफेशनल पूरी वो डॉक्यूमेंटेशन की है, क्योंकि वो आपकी प्रीवियस जिस ईयर की इनकम है उसकी कुछ ना कुछ ट्रांजैक्शनल डॉक्यूमेंट्स भी होंगे, वो बिल्कुल ऐसे आप करंट ईयर में नहीं दिखा सकते।
हाँ, नहीं नहीं प्रो। हाँ हाँ हाँ। बिल्कुल बिल्कुल।
फिर जीएसटी के इम्प्लीकेशंस आ चुके हैं अब, तो ज़्यादा
हाँ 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 हाँ, मतलब वो स्टार लगा के हमने लिख दिया these stunt should be, ठीक है, applied in the supervision of any professional. Ji जी जी।
हम भी प्रोफेशनल है, हमारे भी सुपरविजन में हो सकते हैं वो।
हाँ हाँ हाँ, ठीक है ना। तो सर का सुपरविजन में कर लेना भाई, ठीक है ना।
सो अनदर एक स्कीम थी सबका विश्वास स्कीम।
हम्म।
इसमें जो जीएसटी से पहले के सर्विस और एक्साइज की लिटिगेशंस थी, उसमें जो आपके 50 लाख के ड्यूज़ थे और मोर देन 50 लाख के ड्यूज़ थे, उसमें वेवर आपको दिए गए थे।
Right right.
और इसमें 1,90,000 एक्साइजेस ने इसका बेनिफिट उठाया था। और इस स्कीम को एक और नाम दिया गया था लीगेसी डिस्प्यूट रेसोल्यूशन स्कीम।
Very nice.
ये प्री जीएसटी से पहले सर्विस और एक्साइज के लिए थी।
राइट.
फिर एक स्कीम आई थी विवाद से विश्वास 2020 में, इसमें भी ये डायरेक्ट टैक्स की थी।
हम्म
आप इसमें आपको इंटरेस्ट, पेनल्टी और प्रोसिक्यूशन से वेवर दिया गया था, बट इसमें जो आपका डिस्प्यूटेड अमाउंट थी, जो टैक्स अमाउंट थी, उसका 10% आपको एडिशनल देना पड़ रहा था।
हम्म। ठीक है। देना देना था, ठीक है।
तो इसमें भी वो रेशियो अगर आप देखेंगे तो 50% पहुंच रही थी, 45-50% पहुंचती है।
Right right.
इसमें जितनी भी आपकी अपील्स थी, IT commissioner की, ITAT की, high court, supreme court, arbitration, DRT की, जितने भी आपके फर्दर अपील्स और वो सब चल रहे थे डिस्प्यूट्स, वो इसमें सारे कवर हो सकते थे, ये ख़त्म हो सकते थे।
हम्म हम्म। खत्म। राइट राइट। ठीक है।
सो अब मेरे लिए जो हम डिस्कस करना चाह रहे हैं करंट की स्कीम।
करंट में क्या है सर, करंट वाला बताओ। हाँ जी, करंट में क्या है?
हाँ, तो करंट की जो स्कीम है वो मैं अपने व्यूअर्स को बता देता हूँ। आप सबको पता है कि वो स्कीम क्या है, सिर्फ आपने उसके ऊपर ध्यान नहीं दिया। वो स्कीम है ITRU।
अरे वाह, ITRU जो हमारी अपडेटेड रिटर्न है, तो इसे ही हम कह रहे हैं कि अब blackmoney जो आपने कमाई है इसी में बता दो।
बिल्कुल, क्योंकि 2 साल का आपको टाइम दिया हुआ है, पिछले 2 साल तक की आप इनकम डिस्क्लोज कर सकते हो।
ओके। ठीक है।
लायबिलिटी आपको वहाँ पे डिस्क्लोज करके एडिशनल टैक्स देना है।
ठीक है।
उस एडिशनल टैक्स का जो परसेंटेज है वो सारे परसेंटेज डिफाइंड है कि आपको एडिशनल पेनल्टी 25% तक देनी है अगर वो एक साल पुरानी है। अगर वो 2 साल पुरानी है तो आपको वो 50% देना है।
ठीक है।
जो भी आपका टैक्स और इंटरेस्ट बनता था उसका 50% ऐड हो जाएगा।
ठीक है। ठीक है। तो सर ये तो ज़्यादा नहीं हो जाएगा? मान लो 30% टैक्स है और उसके बाद 25% पेनल्टी हो गई उसकी।
हाँ जी, हाँ जी, उसकी 25% ना,
ठीक है, हाँ हाँ, ठीक है।
तो रफली अराउंड देखो 45% तो ये भी जाएगा, क्योंकि इसमें इंटरेस्ट भी है, इंटरेस्ट का भी 25% ऐड होगा।
45% भी। ओके।
और ये 25% सिर्फ लास्ट ईयर के लिए है, उससे लास्ट ईयर के लिए तो 50% है।
ओके। हम्म। चलो हम 25% वाला ही मान लेते हैं।
हाँ जी,
तो 25% वाला अगर हम माने तो अगर आपकी 1 लाख की लाइबिलिटी है टैक्स की, ठीक है ना सर, वो तो टैक्स है ही, प्योर टैक्स है आपका।
बिल्कुल बिल्कुल
उसके ऊपर let suppose आपका 10,000 का इंटरेस्ट बन गया, ठीक है, तो लाइबिलिटी हो गई 1,10,000।
बिल्कुल, हाँ जी,
ठीक है, अब बात आती है कि पेनल्टी कितनी देनी है, तो 1 लाख का 25% पेनल्टी हो गई सर 25,000, और 10,000 रुपये की 25% पेनल्टी हो गई।
बिल्कुल बिल्कुल, 2,500।
तो इसका मतलब आप ये समझो कि टैक्स और इंटरेस्ट तो आपको देना ही था, 25% आपको एक्स्ट्रा लग रहा है गंगा जी नहाने के लिए, और साथ में प्रोफेशनल की फीस, ठीक है ना।
बिल्कुल बिल्कुल। और 2 साल की आपकी रिटर्न इसमें कवर्ड है बड़े आराम से।
बिल्कुल।
और मेरे ख्याल से ये अब आगे रिकरिंग रहेगा, ठीक है, क्योंकि इसमें जो टाइम लिमिट दी हुई है वो 2 years from end of assessment year दी हुई है।
ठीक है। हाँ। ठीक है।
तो ये इसी तरीके से डिजाइन किया गया है ये पूरा फ्रेमवर्क कि ये एक कॉन्टिन्यूइंग रहे, क्योंकि गवर्नमेंट को भी क्या है कि गवर्नमेंट को उससे रेवेन्यू इंक्रीज हो रहा है।
ठीक है।
जब आप उसको डिस्क्लोज कर रहे हो अपनी इनकम, चाहे वो आपकी cashincome थी, चाहे वो black income थी, blackmoney थी, जो भी चीज़ आप डिस्क्लोज कर रहे हो उससे गवर्नमेंट को भी बेनिफिट हो रहा है। तो वो एक इसको रिकरिंग नेचर में बनाना चाह रहा है और इसीलिए इन्होंने इस तरह से इसको डिजाइन किया है कि ITRU आप बड़े आराम से 2 साल from end of assessment year भर सकते हो।
तो सर इसके लिए ना हम ना 16 अक्टूबर को एक सेशन कर रहे हैं, तो इसमें हमारा ITRU का भी टॉपिक है।
बिल्कुल
तो सर हम आपको इनवाइट करेंगे कि आप हमारे सेशन में आओ और आप हमें बताओ कि इसमें हम और क्या क्या चीज़ें कैसे कर सकते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो अगर आपने अभी तक इसे ज्वाइन नहीं करा है तो आप इस नंबर पे व्हाट्सअप करके रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। ये बात आप समझ लेना, रजिस्ट्रेशन करा लेना, सीट लिमिटेड है, जिससे कि आपको भी बेनिफिट लग जाए और आप अपने क्लाइंट्स को बता सकें कि क्या स्कीम है और क्या स्कीम नहीं है। ये सारी चीज़ें आप रजिस्ट्रेशन कराकर बेनिफिट इसका ले सकते हैं। जी सर, प्लीज़ कंटिन्यू।
तो इसमें थोड़े से जो एडिशनल पॉइंट्स हैं वो हम थोड़ा सा और समराइज बता देते हैं।
जी।
वैसे आपके ही चैनल पे बहुत सारी वीडियोस ऑलरेडी कवर हो चुकी हैं ITRU की और बहुत सारे,
राइट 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 right. लेकिन ऐसे नहीं पता था मुझे कि ये blackmoney जो है इसे आप ITRU के हिसाब से ऐसे कर सकते हो। जी।
और इसमें क्या है कि आपके जो भी सर्च असेसमेंट और आपके बेनामी और प्रोसिक्यूशन के केस स्टार्ट हो चुके हैं उसमें ये आप नहीं यूज़ कर सकते।
जी जी। ठीक है।
और ये जितने भी एंटिटीज अभी रेसोल्यूशन प्रोसेस में, इंसॉल्वेंसी में हैं, वो भी इसको यूज़ कर सकती हैं, वो भी इसमें अप्लाई कर सकती हैं।
ठीक है। ठीक है सर।
और इसमें कौन कौन से एक्सेसिस कवर्ड हैं? इंडिविजुअल कवर्ड हैं, HUF firms, LLP, companies, AOP, BOI, सब एक्सेसिस इसमें कवर्ड हैं।
ठीक है।
तो जितने भी एक्सेसिस की जो भी 2 साल की संदूक भरे हुए हैं वो प्लीज़ अपनी इनकम डिस्क्लोज कर दें, ठीक है।
ठीक है।
एज अ प्रोफेशनल्स आप उनकी एडवाइस लेके, चार्टेड अकाउंटेंट्स हैं वो बहुत आपको हेल्प करते ही हैं, वैसे भी बहुत सारे आपके बिजनेस ऑपरेशंस में उनकी हेल्प लेके आप कीजिए।
ठीक है।
कोई भी बेसिकली इसमें 2-3 चीज़ें हम और बता देते हैं कि जो इसमें पॉइंट्स वही हैं कि ये बेसिकली लाइबिलिटी अगर आपकी थी उसको डिस्क्लोज करने के लिए नहीं है, रिफंड लेने के लिए नहीं है, है ना।
हाँ।
तो अगर आपका कोई भी आप लाइबिलिटी रिड्यूस करना चाह रहे हो या रिफंड लेना चाह रहे हो तो वो आपके लिए ITRU नहीं है इन केसेस।
हाँ, जैसे कई लोगों का क्वेश्चन होता है कि सर मैंने ना ITR भरी नहीं और अपना 1 लाख का रिफंड था मेरा, अब 50 का दिलवा दो ना, 40 का दिलवा दो ना, था तो मेरा 1 लाख का, मैं अपना रिफंड रिड्यूस ही तो करूँ। अरे भाई नहीं, तेरा रिफंड था 0 का, किसका था? क्योंकि तूने रिटर्न ही नहीं फाइल करी। अब अगर तू 20,000 का भी रिफंड लेगा, अगर तू 20,000 का भी रिफंड लेगा तो तेरा रिफंड इंक्रीज हो रहा है।
बिल्कुल।
अब एक व्यक्ति मेरे से क्या कहता है कि सर रिफंड की रिटर्न फाइल कर रहा था, मेरी इनकम है कुल 6 लाख और मेरा TDS कटा हुआ 1 लाख, तो टैक्स बनना है मेरे पास 20,000 रुपये। अब उस 80,000 का क्या होगा, वो कहाँ जाएगा? कहीं नहीं जाएगा, तुम्हें नहीं मिलेगा। लेकिन ये चीज़ आप समझ लो। कभी तुम सोचो कि मैं 20,000 की लाइबिलिटी डिक्लेयर कर दूं, 1 लाख का रिफंड है, क्या पता गवर्नमेंट को दया आ जाए मेरे ऊपर और वो 80,000 मुझे दे दे, वो नहीं देगी तुम्हारे को। तो सर क्या करें, क्या हम 10 लाख की इनकम दिखा दे और उसे 1 लाख की टैक्स लाइबिलिटी बना दे? भाई वो तू समझ, लेकिन इस हिसाब से कर कि जिससे कि तेरे को ना लेना पड़े ना देना पड़े। कभी ऐसा ना हो तूने 10 लाख की इनकम दिखा दी, उस पर पेनल्टी लग के जितना तेरा रिफंड था 1 लाख का, लाइबिलिटी बन गई 2 लाख, तो कह रहा है यार ये अच्छी मुसीबत गले पड़ गई। तो ये सारी चीज़ें प्रोफेशनल की सलाह से करो, ठीक है ना, बिना सलाह के मत करना। आप सर भी इस तरह की सर्विस देते हैं तो आप सर से भी कांटेक्ट कर सकते हैं, एडवाइस ले सकते हैं, ठीक है ना।
और हमारे नंबर आ ही रहे हैं वीडियोस पे।
नया नंबर आपको दिख ही रहे होंगे, ठीक है, आप ये वाली सर्विस ले सकते हैं।
हाँ जी। और गवर्नमेंट की जो इंटेंशन थी ITRU को लाने के लिए वो बहुत क्लियर थी, वो इसीलिए थी blackmoney और जो आपकी लाइबिलिटीज़ के लिए।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
अगर उनको मिस्टेक, एरर और ओमिशन ठीक करवाने होते तो वो ये सारे कंडीशन नहीं डालती कि आप रिफंड नहीं ले सकते, आपकी लाइबिलिटी इंक्रीज होनी चाहिए, आपका इंटरेस्ट और टैक्स पे आपको इतनी additional penalty देनी है, ये सब कंडीशंस उसमें नहीं होती।
बिल्कुल फिर हाँ हाँ हाँ, right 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 right.
तो वो गवर्नमेंट की, हाँ,
हाँ, लेकिन गवर्नमेंट ने बोला नहीं है, है ना, लेकिन बोला आप ही ने कि blackmoney को वाइट करने के लिए ITRU है, ठीक है ना, ठीक है ठीक है।
तो वो हमने इसी चैनल पे बोला है। इस चैनल पे अगर हम कुछ अलग नहीं बोलेंगे तो फिर यूनिकनेस क्या रहेगी?
हाँ, नहीं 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 नहीं, मुझे भी सस्पेंस बना रहा और आशा करते हैं आप सब लोगों को भी ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो अपने क्लाइंटों के साथ शेयर कीजिए, उन क्लाइंटों के साथ जिन पे बहुत सारा पैसा है, ठीक है ना। वो इस वीडियो को देखेंगे, हो सकता है आपकी सलाह ले और आपको कोई दिक्कत आएगी तो आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, तो अगर अच्छी लगी है तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में लिख कर बताएं कि आपको क्या चीज़ इसमें अच्छी लगी, ठीक है ना। और सर इसमें और कुछ ऐड ऑन करना चाहेंगे?
नहीं,
और मैं Paras Mittal जी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं कि सर आप समय समय पर आते रहते हैं, हमारे व्यूवर्स को ये जानकारी देते रहते हैं।
जी।
इस वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। Thank you for watching.